दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह और साथ में ही uddhv thackeray गवर्नमेंट को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। महाराष्ट्र सरकार यानी uddhv thackeray गवर्नमेंट को एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है, वो भी परमबीर सिंह की वजह से। जैसा कि आप सबको पता है कि परमबीर सिंह के ऊपर एक के बाद एक कई बड़े आरोप लगाए गए थे और साथ में ही महाराष्ट्र सरकार की तरफ से उनके खिलाफ में इन्वेस्टिगेशन कराई जा रही थी और ये भी लगातार दावा किया जा रहा था कि परमबीर सिंह को जल्द ही मुंबई पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि उनके ऊपर एक के बाद एक कई बड़े घोटाले के आरोप लगाए गए हैं। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आ रही है, जहां पर बताया गया है कि supreme Court में परमबीर सिंह ने एक याचिका दाखिल की थी, जिस पर जो है कल कोर्ट की तरफ से एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया है। supreme Court के supreme Court के जज के द्वारा कल जो है मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह की याचिका पर सुनवाई करते हुए फिलहाल के लिए इस केस पर रोक लगा दी है। कोई भी इन्वेस्टिगेशन करने से मना कर दिया है, वो भी महाराष्ट्र गवर्नमेंट को। सीधा-सीधा जो मुंबई, अ, सॉरी, जो supreme Court के जज हैं उनके द्वारा सीधा-सीधा बोला गया है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है अभी परमबीर सिंह के खिलाफ में कोई भी इन्वेस्टिगेशन ना करे, इस पर जो है पूरी तरह से रोक लगा दी जाए। यही नहीं, आपको बता दूं कि यहाँ पर supreme Court के जज ने दो के दोनों लोगों को फटकार लगाई है। यहाँ पर उन्होंने परमबीर सिंह को भी फटकार लगाई है और साथ में ही महाराष्ट्र गवर्नमेंट को भी, जहाँ पर उनके द्वारा बोला गया है कि कोई भी जो है दूध का धुला हुआ नहीं है, यानी कि ना ही परमबीर सिंह और ना ही महाराष्ट्र सरकार, दो के दोनों लोग जो है इस पर इसमें पूरी तरह से फंस जाएंगे, ऐसा जो है supreme Court के जज के द्वारा फैसला सुनाया गया है। सबसे बड़ी बात कि supreme Court के इस फैसले से महाराष्ट्र के सीएम uddhv thackeray की मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं, क्योंकि एक तरफ अभी तक अनिल देशमुख जो है उनके ऊपर इसी सेम तरह के आरोप जो लगे थे घोटाले के, वो उनके खिलाफ में ईडी की इंक्वायरी हुई और ईडी ने उनको जो है गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से पूरी कोशिश की गई कि परमबीर सिंह को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाए। अपनी पूरी कोशिश करने के बावजूद भी uddhv thackeray गवर्नमेंट जो है परमबीर सिंह को गिरफ्तार नहीं करा पाई। तो कहीं ना कहीं अभी जो है uddhv thackeray को एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है और परमबीर सिंह की वजह से uddhv thackeray की परेशानियां आने वाले टाइम पे और भी ज़्यादा बढ़ सकती हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।